Jai Hind, नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। 31 मार्च 2024 को ये खबर आती है कि एक हेड क्लर्क को जनरल Court Martial से बरी कर दिया गया। ये हेड क्लर्क 2021 में रिटायरमेंट हो चुके थे, इसके बावजूद उनके ऊपर जनरल Court Martial चलाया जा रहा था। इनके ऊपर आरोप ये था कि इन्होंने सीक्रेट इंफॉर्मेशन को लीक किया और इनके ऊपर Indian Official Secret Act का Section 5 लगा के ट्रायल किया गया। आखिरकार इनको जीत मिली और इनको बरी कर दिया गया, क्योंकि हेड क्लर्क को कोई भी क्लासिफाइड यानी जो कॉन्फिडेंशियल, सीक्रेट, टॉप सीक्रेट, ये सब इंफॉर्मेशन देखना लागू ही नहीं है, ना ही इस प्रकार के डॉक्यूमेंट की कस्टडी रखना लागू है। तो फिर एक हेड क्लर्क ये इंफॉर्मेशन कैसे लीक कर सकता है? तो क्या केवल बलि का बकरा बनाया जा रहा था? गलती किसी और की थी, हेड क्लर्क के ऊपर थोपी जा रही थी। इसी वजह से आखिरकार जनरल Court Martial ने यह माना कि हेड क्लर्क ने कोई इन्फॉर्मेशन लीक नहीं की, तो लीक किसने की? क्या उसके ऊपर कार्रवाई होगी? खबर देखें, Army GCM acquits retired JCO in sensitive info leak case. An Army General Court Martial has recommended that acquittal of a retired Subedar facing trial in a case where it was alleged that the junior commission officer had failed to protect sensitive information under his charge. यहाँ सबसे बड़ी बात है कि ऐसी कोई भी इंफॉर्मेशन जो सेंसिटिव हो वो हेड क्लर्क के चार्ज में हो ही नहीं सकती, वो अधिकारी के चार्ज में होगी और उसको हैंडल करने का अधिकार केवल अधिकारी का है। तो पहला ही जो चार्ज लगाया गया वो गलत था। The JCO was charged under the provisions of Official Secret Act where it was alleged that while performing the duties of head clerk he failed to take reasonable care of the documents which sensitive information, with sensitive information. यानी जब हेड क्लर्क की ड्यूटी कर रहे थे तो उन्होंने इन डॉक्यूमेंट को प्रोटेक्ट नहीं किया, सुरक्षित नहीं किया, जिनमें बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव इंफॉर्मेशन थी। हालांकि पूरी जो तहकीकात है, पूरी प्रोसीडिंग है, वो GCM के पास में है, जिसमें ये नहीं बताई गई कि वो डॉक्यूमेंट किस प्रकार का था, क्या नेचर था उसका, क्या क्लासिफिकेशन था। लेकिन यहाँ पे हेड क्लर्क के ऊपर चार्ज लगा दिया गया कि उन्होंने जो सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है उनकी सुरक्षा नहीं की। जैसा कि मैंने पहले बताया कि कोई भी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन ना तो हेड क्लर्क के पास जाती है, ना ही हेड क्लर्क उनको रख सकता है। वो होगी तो जो यूनिट में अधिकारी होंगे उन अधिकारियों को ही देखने का अधिकार है और उन्हीं को उनका जवाब, रिप्लाई या कुछ भी करना है तो वो अधिकारी ही करेगा, ना क्लर्क देख पाएगा ना ही हेड क्लर्क देख पाएगा। पता ही नहीं चलना चाहिए कि इस प्रकार की कोई इन्फॉर्मेशन आई है। यदि हेड क्लर्क तक ये बात पहुंची है, ये इन्फॉर्मेशन पहुंची है, तो सबसे पहले गलती उस अधिकारी की है जिसने उस सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन के लिफाफे को खोल के हेड क्लर्क को सौंपा होगा।
अब बात करेंगे, यहाँ पे कहा जा रहा है Indian Official Secret Act, उसको भी समझेंगे, उसके Section 5 को समझेंगे कि उसमें ऐसा क्या प्रावधान है कि वो एक हेड क्लर्क को फंसा सकता है। आगे बात करें, the entire episode happened in 2021 when the JCO was still in service and the information was leaked allegedly by soldiers posted in an army formation. यानी ये JCO 2020-21 में ये पूरी कहानी हुई जब हेड क्लर्क साहब सर्विस कर रहे थे और उस समय ये इंफॉर्मेशन लीक हुई थी। The JCO was also charged under Section 63 यानी good order and military discipline of the Army Act and blamed for not carrying out proper supervision of information and documents which led to their leakage. The Subedar had retired already in October 21 from the army but was recalled since Army Act Section 123 was invoked against him for completion of disciplinary action pending against him. यानी जब ये रिटायरमेंट गए थे उससे पहले ही इनके खिलाफ आर्मी एक्ट सेक्शन लगा दिया गया था और उसके बाद आर्मी एक्ट सेक्शन 123 इन्वोक कर दिया, जिससे कि आगे इनका ट्रायल होना था और उसके लिए इनको वापस बुलाया गया। The GCM assembled on January 4, 24, wherein in total 8 prosecution, prosecution witness were examined. यानी जनवरी 2024 में इसी साल GCM शुरू हुआ जिसमें 8 गवाहों को बुलाया गया। The lawyer of the JCO advocate Akshit Anand told ANI that there was no evidence on record that the JCO had any access or authority over the document that were alleged to have been leaked, and the court also didn't find any evidence that the JCO had omitted to exercise proper supervision over the leaked document. यही बात मैंने पहले कही कि JCO को अधिकार ही नहीं है कि कोई भी किसी भी प्रकार की सेंसिटिव इंफॉर्मेशन या क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन को रखने का, देखने का, लीक करने का। जब उसके पास वो इंफॉर्मेशन पहुंचेगी नहीं तो लीक कहाँ से होगी। और यही बात निकल के आई जब GCM हुआ कि JCO को अधिकार ही नहीं है, ना तो क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन रखने का अधिकार है और ना ही उनको सुपरवाइज करने का अधिकार है, तो फिर JCO को क्यों फंसाया गया। इसका मतलब इंफॉर्मेशन लीक जरूर हुई है, लेकिन अधिकारी को ना फंसा के JCO के ऊपर पूरा आरोप थोप दिया। This was a case wherein the JCO after retirement had been charged under Section 5 of the Official Secret Act as well as Army Act Section 63. There was no evidence to prove that the charge against JCO and the GCM has rightly acquitted the JCO and justice has prevailed, Anand said. जो JCO के एडवोकेट थे उन्होंने कहा कि JCO के खिलाफ ऐसा कोई चार्ज था ही नहीं, ना ही JCO का कोई दोष है, फिर भी JCO को फंसाया गया।
More trials are likely to be carried out in the case in related matters. The recommendation of the Army GCM headed by a colonel is subject to confirmation by the higher authorities in the force, Anand said. यानी JCO तो बरी हो चुके हैं, लेकिन वो जानकारी किसने लीक की, इस मामले में आगे तहकीकात होगी और उस तहकीकात में जो असली गुनहगार होगा अधिकारी वो ज़रूर फंसेगा, क्योंकि किसी न किसी किसी ने तो इन्फॉर्मेशन लीक की है, लेकिन वो हेड क्लर्क नहीं हो सकता। वो कोई एक अधिकारी है जिसने ये कह दिया कि हेड क्लर्क ने इन्फॉर्मेशन लीक की, जबकि हेड क्लर्क को इन्फॉर्मेशन रखना लागू नहीं है। आइए बात करते हैं Indian Official Secret Act के सेक्शन 5 में क्या लिखा है। यह है the Official Secret Act 1923, अंग्रेजों के ज़माने का बनाया हुआ एक्ट जिसको भारत सरकार अभी तक सुधार नहीं सकी, और इसी एक्ट के तहत भारतीयों को ही सज़ा दी जाती है। चलिए ज़्यादा हम बात ना करते हुए सेक्शन 5 पे चलते हैं। यह है Section 5, wrongful communication etcetera of information, यानी जानकारियों को गलत तरीके से गलत जगह पर बताना। If any person having in his possession or control any secret official code or password or any sketch, plan, model, article, note, document or information which relates to or is used in a prohibited place or relates to anything in such a place. इसमें क्लियर कहा गया है कि कोई भी ऐसी इंफॉर्मेशन जो किसी के अधिकार में या किसी के कंट्रोल में होती है, जिसमें ऑफिशियल कोड होते हैं, पासवर्ड होते हैं, स्केच होते हैं, प्लान होते हैं, मॉडल होते हैं, आर्टिकल होते हैं या कोई भी डॉक्यूमेंट होता है, उनको ऐसी जगह पे बताना जहां पे ज़रूरी नहीं है। और which is likely to assist directly or indirectly an enemy or which relates to a matter the, the disclosure of which is likely to affect the sovereignty and integrity of India, the security of the state or friendly relations with foreign states or which has been made or obtained in contravention of this act. आप समझ गए होंगे कि ऐसी इंफॉर्मेशन जिससे दुश्मन देश को फ़ायदा हो सकता है या फिर जो ज़्यादा मैत्री देश है जिसके साथ मित्रता है उनके संबंधों में कोई खटास पैदा हो, और which has been entrusted in confidence to him by any person holding office under government or which he has obtained or to which he has had access owing to his position as a person. यानी इसमें बड़ी बात लिखी है कि उस आदमी का अधिकार होना चाहिए कि वो उनके ऊपर कंट्रोल रख सके, और जिनके अधिकार में ये डॉक्यूमेंट हो और उनसे यदि लीक हो जाए तो ये गलती Indian Official Secret Act के Section 5 में आती है। अब हेड क्लर्क को कोई अधिकार ही नहीं है, फिर भी इसे ये सेक्शन उसके ऊपर लगा दिया गया। Who holds or has held office under government or as a person who holds or has held a contract made on behalf of government or as a person who is or has been employed under a person who holds or has held such an offence or contract. Clear है? अब इसके अंदर क्या क्या है? Wilfully communicate the code or password, sketch plan, model, article, note, documents or information to any person other than a person to whom he is authorized to communicate it or a court of justice or a person to whom it is in the interest of the state his duty to communicate it. जिसको लागू ना हो उसको ये सीक्रेट इंफॉर्मेशन दे देना। Uses the information in his possession for the benefit of any foreign power or in any other manner prejudicial to the safety of the state. हमारे देश को खतरे में डाल के दूसरे देश को ये जानकारियाँ दे देना। Retains the sketch plan model, यानी जितने भी जो सीक्रेट डॉक्यूमेंट है उनको अपने पास रख लेना ताकि बाद में उनका मिसयूज करें। Fails to take reasonable care of or so conducts himself as to endanger the safety of the sketch plan, यानी जो डॉक्यूमेंट जिस, जिसके पास में रहना चाहिए वो अपने डॉक्यूमेंट का सही ख्याल ना रखे, जिससे कि आगे जाके देश के लिए खतरा पैदा हो, ये इंफॉर्मेशन लीक हो जाए। और he shall be guilty of an offence under this action, यदि ये गलतियां कोई करता है तो वो इस एक्ट के तहत दोषी होगा। If any person voluntarily receive any secret official code or password or any sketch, plan, model, article, note, document or information, knowing or having reasonable ground to believe at the time when he receives it that the code, password, sketch, plan, model, article, note, document or information is communicated in contravention of this act, he shall be guilty of an offence under this section. तीसरा पॉइंट इसमें है, if any person having in his possession or control any sketch, plan, model, article, note, document or information which relates to munitions of war communicates it directly or indirectly to any foreign power or in any other manner prejudicial to the safety or interest of the state, he shall be guilty of an offence under this section. यानी किसी ऐसे देश को दे देना जानकारियाँ जो हमारा दुश्मन देश हो और बाद में वो इनका मिसयूज करे। A person guilty of an offence under this section shall be punishable with imprisonment for a term which may extend to three years और विथ फाइन और विथ बोथ। यानी इस एक्ट के तहत कोई दोषी पाया जाता है तो मैक्सिमम उनको तीन साल की सज़ा मिल सकती है, फाइन भी लग सकता है या दोनों सज़ाएं मिल सकती है। इसमें यह कहीं नहीं लिखा है कि कोई आदमी जिसके अधिकार में कोई डॉक्यूमेंट हो उनको वो आगे किसी को हैंड ओवर कर सके या फिर अपना पावर डेलीगेट करके हेड क्लर्क को सौंप सके। सेना में किसी भी डॉक्यूमेंट का चार प्रकार का सिक्योरिटी क्लासिफिकेशन होता है। पहला रेस्ट्रिक्टेड, इसमें ऐसे डॉक्यूमेंट जिनको ऑफिस में कोई भी स्टाफ हैंडल कर सकता है, लेकिन इनके ऊपर रेस्ट्रिक्शंस होती है कि इनकी इंफॉर्मेशन किसी को दी न जाए। दूसरा कॉन्फिडेंशियल मैटर, जो कि केवल अधिकारी ही यूज कर सकते हैं। सीक्रेट, जिसमें बड़े अधिकारी, और टॉप सीक्रेट मतलब हायर लेवल के अधिकारी। तो इसमें कहीं भी JCO एंड OR को ये सिक्योरिटी क्लासिफिकेशन के साथ में जो डॉक्यूमेंट होते हैं जिनके ऊपर रेस्ट्रिक्टेड, कॉन्फिडेंशियल, सीक्रेट और टॉप सीक्रेट लिखा रहता है, वो हैंडल करने का अधिकार नहीं है। तो इस प्रकार किसी भी डॉक्यूमेंट में यह नहीं लिखा है कि कोई भी क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट या सीक्रेट या टॉप सीक्रेट या सेंसिटिव इंफॉर्मेशन वाला डॉक्यूमेंट किसी हेड क्लर्क को सौंपना है। जिसने सौंपा है उसकी गलती है, और जिसने सौंपा ही नहीं है और इन्फॉर्मेशन खुद से लीक हुई है, इसके बावजूद JCO के ऊपर आरोप लगा दिया गया, तो अब उसका ट्रायल चलेगा। तो इस प्रकार सेना की अदालत ने सबूतों के अभाव में रिटायर्ड JCO को किया बरी, गोपनीय जानकारी लीक करने का था मामला। कहते हैं सत्यमेव जयते, सत्य की हमेशा जीत होती है, लेकिन जो झूठ बोलता है वो एक दिन जरूर इस मामले में दोषी पाया जाता है और उसके खिलाफ कार्रवाई होती है। बने रहे चैनल के साथ, फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।
For more updates, subscribe to our channel and enjoy watching the videos.